मैं सभी का स्वागत करता हूं Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। बच्चों आज का जो लेक्चर है ना वो शॉर्ट में होगा, क्योंकि बच्चों इसके ऊपर कोई बोर्ड का सवाल तो होता नहीं है, लेकिन इंफॉर्मेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है बच्चों। जो भी हमने अब तक पढ़ा है पूरा इसमें आज के लेक्चर्स में आपको क्विक सेकंड में कुछ चीजें बताने वाला हूं। तो आज का लेक्चर बच्चों आपको पता है superposition का 25 नंबर का लेक्चर है। बहुत सारे लेक्चर्स हो चुके हैं हमारे, मतलब बहुत ही डिटेल्स में लिए हैं, इसलिए लेक्चर ज्यादा बढ़ गए हैं, बाकी कुछ नहीं है बच्चों। तो superposition का में हम लोग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में बच्चों तीन टाइप्स है बेसिकली। पहला टाइप जो है बच्चों मेरे पास स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट, पहला स्ट्रिंग द्वारा बजाया जाता, बाद में विंड इंस्ट्रूमेंट, बाद में बच्चों जो थर्ड है आपके पास <clears throat> वो परकशन इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। ऐसे तीन टाइप है हमारे पास इंस्ट्रूमेंट के। यहां पे बच्चों हम लोग इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहे हैं, लेकिन इसके भी टाइप्स होते हैं। आप स्ट्रिंग के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको पता है मैंने स्ट्रिंग ऐसे आप लोगों को एक लूप बना के दिया था, याद आ रहा है कुछ? बाद में बच्चों मैंने ऐसे दो लूप्स बना के दिए थे, सॉरी दो लूप्स बना के दिए थे, याद आ रहा है कुछ भैया? बाद में मैंने यहाँ पे ऐसे तीन लूप बना के दिए थे, याद है? ठीक है। ऐसे इंस्ट्रूमेंट के बारे में आप लोगों को दिखाई तो दे रहा है बच्चों, ओके हाँ। <clears throat> तो ऐसे बना के दिया था बच्चों, याद है आप लोगों को? तो इसकी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है यहां पे लिखना चाहता हूं, n is equal to one by twice L root of T by M। कोई शक है मेरे भैया? इसके फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी लिख के दिए थी, और इसके साथ में लॉ ऑफ स्ट्रिंग भी मैंने आप लोगों को पढ़ाए थे। क्या पढ़ाया था? Inversely, sorry directly proportional to the root of tension. क्योंकि बच्चों हमारे जो इंस्ट्रूमेंट है, जो स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि वीणा है, मैंने एग्जांपल लिखा है बच्चों इसमें, गिटार है, वीणा है, जो भी है, ठीक है, वो बाद में बात करेंगे हम लोग स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट के कितने टाइप्स है। लेकिन वो वीणा होगा, सितार होगा, जो भी होगा हमारे पास, क्या उसकी स्ट्रिंग हम लोग चेंज कर सकते हैं हमेशा? चलो ये अच्छा नहीं बज रहा है, चलो चेंज करो, दूसरी लो, कॉपर की लो, एल्यूमिनियम की लो, स्टील की लो, रॉड की लो, मतलब ऐसे तो नहीं कर सकते। इसलिए बच्चों हम लोग लेंथ चेंज नहीं कर सकते, मास पर यूनिट मतलब लीनियर डेंसिटी भी चेंज नहीं कर सकते। हमारे पास जब ये स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट आपने बजाया हो वीणा, है ना, हम लोग ऐसे कीर्तन कीर्तन में जाते होगे तो देखते होगे वीणा बजाते, पता है ना आप लोगों को बच्चों <laughs> वीणा, हाँ सर, हम लोगों को तो शाहरुख खान का मोहब्बत पिक्चर याद है सर, हाँ वायलिन बजाते हैं वहां पे, वो याद है बोलना सर, ठीक है। तो बच्चों खाली हम लोग टेंशन चेंज कर सकते बस। तो यहां पे क्या कर सकते हैं, जो स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है इस स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट का टेंशन चेंज करके हम लोग इसकी फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं। इसकी फ्रीक्वेंसी को बच्चों, ये जो फ्रीक्वेंसी है, इस टेंशन को एक्चुअली लेंथ से लीनियर डेंसिटी बोलते हैं हमको, T is the tension of the string. ये रूट में डायरेक्टली मतलब उसको ऐसे करते हैं, पता आप लोगों को, ऐसे जैसे कि कोई नट जैसे होता है, हम लोग इसको घुमाते हैं गोल, है ना, टॉर्क लगाते हैं, तो वो चीज करते हैं बच्चों, और इसके ऊपर टेंशन लाके हम लोग ऐसे बजाते हैं। देखो कोई भी जो, अम, जैसे इंस्ट्रूमेंट वाले हो पहले ऐसे करके देखते हैं, और तबला भी देखो ऐसे ऐसे ठोकते हैं, पहले बजाने के पहले वो एडजस्टमेंट करके लेते हैं, वो ट्यून करना चाहते बच्चों, ठीक है ना। तो बच्चों ये स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ने वाले हम लोग, कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट आपको पता है कि टेंशन चेंज करते हुए हम लोग हमारी स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी को चेंज करने वाले। विंड इंस्ट्रूमेंट है बच्चों, जो कि, अ, एयर कॉलम पढ़ा होगा आप लोगों ने, याद है ना बच्चों, एयर कॉलम में हमने ऐसा लिखा था, याद है, बहुत दूर हो गए सर ये, तो इसमें ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है ना, ये फर्स्ट ओवरटोन था, याद है बच्चों, या ऑड हार्मोनिक ऑल हार्मोनिक, या ओपन पाइप रहा तो ये याद है ना बच्चों। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी थी we by twice L, यहाँ पे वी, अ, चलो N is equal to V by four L, ऐसी बात समझ में आ रही बच्चों, ये फ्रीक्वेंसी होती है। तो यहाँ पे बच्चों ये विंड इंस्ट्रूमेंट के बारे में हम लोग पढ़ने वाले, हवा के वाइब्रेशन के कारण जो साउंड प्रोड्यूस होगी इसके बारे में। और परकशन जो साउंड इंस्ट्रूमेंट होते हैं बच्चों, जो तबला होता है, यहाँ पे लिखा है बच्चों, है ना, तबला, ड्रम, ढोल, ऐसे जो बजाते हैं। आपको बच्चों मैं यहाँ पे है ना पूरे, आ, लीड दे दूंगा इंस्ट्रूमेंट की, तो देख लेना। और आप लोग बच्चों मेरे ख्याल से गूगल पे जाके भी देख सकते हो, इसके डायग्राम देखो अच्छी तरह से, कैसे बजते हैं, क्या बजते हैं, ये देखना बहुत जरूरी है इस लेक्चर के लिए। बात समझ में आएगी बच्चों। स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट का एग्जाम्पल जो विंड का है, तो ऑर्गन पाइप हमने ऑलरेडी पढ़ा था, ये नहीं पढ़ा है तो ये जो है तबला गिबला होता है, बात करेंगे आप ही। तो सबसे पहले बच्चों देखो, आपको दिखाई देंगे सभी चीजें। Pluck string type, in this instrument string is pluck by finger. Finger से करते बच्चों, वीणा होता है, टन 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 बजाते हैं ऐसे, याद है बच्चों, ऐसे स्ट्रिंग ये उंगली से करते हैं ऐसे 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 ऐसे। तो ये जो होते हैं बच्चों पल्क स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि तनपुरा है, सितार है, वीणा है, गिटार है, एक्सेट्रा। ऐसे अलग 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 ये इंस्ट्रूमेंट यहां पे बच्चों हम लोग जो उंगली से बजा सकते हैं, फिंगर से बजा सकते हैं, उसको पल्क स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। वही स्ट्रिंग से, मतलब स्ट्रिंग के ही टाइप से तीन बच्चों, लेकिन स्ट्रिंग को बजाने का जो तरीका होता है वो अलग अलग है। हाथ से बजाते हैं। दूसरा देखो बच्चों, ये बो स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट है, ये बोइंग करते हैं जैसे वायलिन। हाँ सर, मोहब्बत तो पिक्चर याद आ गया, शाहरुख खान ऐसे चुरा लो, याद है ना बच्चों? ये, ये ऐसे ऐसे एक काड़ी होती है हमारे <laughs> लैंग्वेज में, एक स्टिक होती है, स्टिक काड़ी, और उस वायर के ऊपर, वो स्ट्रिंग के ऊपर ऐसे ऐसे घिसेटता है वो, याद है ना बच्चों? उसको हम लोग कहेंगे बोट स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट। यहाँ पे स्ट्रक टाइप इंस्ट्रूमेंट आपको दिखाई देंगे वो बच्चों, यहाँ पे स्ट्रिंग इज स्टक, मतलब स्ट्रिंग ही है लेकिन उसके ऊपर ऐसे मारना पड़ता है, ऐसे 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 मारते बच्चों, ऐसे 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 हलू से मारना, जोर से मारेगा स्ट्रिंग टूट जाएगी। तो ये जो चीज है बच्चों, यहाँ पे, अ, स्ट्रक स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट बोल सकते हैं। संतूर होता है, पियानो होता है, मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, वो पिक्चर में देखना बच्चों, पॉइंट क्लियर करने के लिए पिक्चर देखना बहुत जरूरी हो, ठीक है। उसके बाद में विंड इंस्ट्रूमेंट है बच्चों, जो फ्री विंड टाइप इंस्ट्रूमेंट है। In this instrument free brass reed are vibrate by air, the air is either blown. मतलब ये जो, अ, ऑर्गन पाइप जैसी चीजें होती है वहां पे होती है। माउथ ऑर्गन है, आपको पता है माउथ से बजाते हैं, है ना, ऐसे देखो, ठीक है, ऐसे बजाते बच्चों। यहाँ पे पिक्चर दिखाऊंगा आपको समझ में आएगा, आपको दो तीन पिक्चर दिखाई देगी। यहाँ पे माउथ ऑर्गन है, हारमोनियम है, ये जो होती है हारमोनियम पता है ना बच्चों, ऐसे ऐसे बजाते हैं। तो यहाँ पे फ्री वाइंड विंड टाइप ही होते हैं। यहाँ पे एज टाइप, बांसुरी, कृष्णा जी हमको तो याद है बच्चों, कृष्णा जी, तो कृष्णा जी जो बजाते फ्लूट, वो जो होता है एज टाइप होता है। और रीड पाइप मतलब क्या होता है कि इसमें हम लोग, अ, सैक्सोफोन बोलते हैं, ऐसे बहुत सारे एग्जांपल दे सकते हैं कि जो वेलू होता है ना उससे बनाए वाले रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे बच्चों in this instrument produce the setting vibration of stretch member, मतलब बच्चों इसकी जो लेयर होती है ना ऊपर की, उसको स्ट्रेच किया जाता है इलास्टिक जैसे, जैसे कि आपको पता होना चाहिए ये, आ, मतलब, आ, किसी जानवर की चमड़ी होती है और उससे बनाते हैं और उसको स्ट्रेच करता है। ढोल होता है, ढोल, ढोलक बजाते हैं, दुम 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 बजाते हैं ना बच्चों वो, या तबला बजाते हैं, तबला। तो देखो इसकी जो सरफेस होता है बच्चों, जो बजाते हैं हम लोग, है ना, जो वाइब्रेटिंग सरफेस होता है, उसको हम लोग ऐसे टाइट स्ट्रेच मेम्ब्रेन जैसे करते हैं, इलास्टिक मेम्ब्रेन बोलते हैं उसको, है ना, ऐसे स्ट्रेच करते बच्चे। तो इस चीज को हम, अ, परकशन इंस्ट्रूमेंट ऐसे बोल सकते हैं। मतलब बच्चों आपको ये बताना है, इसमें ज्यादा क्वेश्चन तो हमारे पास बनने वाले नहीं है, लेकिन इसमें क्या है बच्चों, आप लोगों को, अ, यूट्यूब पे जाके या गूगल पे जाके ये कैसे बजते हैं ध्यान देना, पल कैसे करते हैं, बिना गिना देख लेना, एग्जाम्पल डालो वो, मतलब यहाँ पे, अ, जो शाहरुख खान का एग्जाम्पल आपको बताया <laughs> मैंने, तो वो कैसे घिसते हैं। यहाँ पे लग, मतलब स्ट्रिंग है लेकिन स्ट्रिंग के ऊपर ऐसे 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 दम दम से, मतलब हलू हलू से ऐसे ऐसे बजाते कैसे है, फ्री विंग कैसे करते हैं, बांसुरी का एग्जाम्पल ले सकते हैं, सैक्सोफोन देख सकते हैं आप लोग, तो यहाँ पे तबला, इसके एग्जाम्पल देख लो बच्चों, बहुत ही आपको बेहतरीन एग्जाम्पल मिलेंगे। ये पॉइंट क्लियर करने के लिए यूट्यूब पे या एक्चुअल में कैसे बजाते हैं, भले वो कोई भी लैंग्वेज में, कोई लेना देना नहीं है, लेकिन कैसे बजते हैं, और थोड़ा आनंद भी लेना चाहिए म्यूजिक का यार, थोड़ा अच्छा भी लगना चाहिए, खुश भी हो सकेंगे हम लोग, हैप्पीनेस, क्योंकि बताया मैंने म्यूजिक क्या होता है बच्चों, हैप्पीनेस पैदा करता है, है ना। मतलब कोई नाराज है, बहुत बोर हो गया, तो हम तो म्यूजिक बहुत गाने सुनते हैं सर, हमको तो आदत होती है, बोलने की चीज नहीं है बोलना सर आपको, ये आपको स-, मतलब सजेशन देने की जरूरत नहीं है, आप तो खुद ही इतने आगे हो बच्चों। इसके ऊपर हम लोग एक लेक्चर लाएंगे ऐसा कि जो प्रीवियस ईयर के जो सवाल आ चुके थे NEET jee इस चैप्टर पे, एक ऐसा लेक्चर मैं बना के अपलोड करूंगा। तो बच्चों पढ़ाई करते रहना। Thanks for watching this video and best luck for.